नमस्कार, आप सभी को मेरा नाम ASHOK VEER YADAV एडवोकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइस वीडियोस अपलोड करता हूँ, जो कि आप सब लोग उसको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। और अब तक नहीं किया है तुरंत करिएगा, बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि दूसरे लोग भी इस जानकारी को प्राप्त कर सकें। आज का जो वीडियो है वो किसी भी लीगल एडवाइस पर नहीं है, मतलब कानूनी जानकारी आपको नहीं है। आज का जो वीडियो है वो घर परिवार को में होने वाली प्रक्रियाएं, होने वाली चीज़ें जिनकी वजह से आप सेक्शन 498 ए या मेंटेनेंस या डीवी तक या कोर्ट कचहरी के चक्कर आप लगाने शुरू कर देते हैं। तो आज उसी के बारे में ये वीडियो है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको जो घर में होने वाली चीज़ें हैं जिनकी वजह से इंसान घर से निकल के बाहर कोर्ट में जाता है और कोर्ट से high court, high court supreme court तक जाता है, उन सभी चीज़ों को आपको समझना है कि वाकई इन सब चीज़ों से की वजह क्या है। क्योंकि परिवार टूटना और टूटकर कोर्ट तक पहुंचना या फिर उसके बाद भी पत्नियाँ जो है वो पति पर इतने इतने गलत आरोप लगा देना, ये सब इनके पीछे कारण क्या है। क्योंकि जहाँ पर आप कारण समझ जाएँगे तो हो सकता है कि आप अपने जीवन में ऐसे कारण ना करें। क्योंकि मेरा जो अनुभव है, एक्सपीरियंस है, मैं अब तक बहुत सारे केस महिलाओं के, पुरुषों के लड़ चुके हूँ, जिसमें कि मेंटेनेंस है, डीबी है, सेक्शन 498 है, 376 है, 354 है, ऐसे कई प्रकार के जो केसेस हैं वो। लेकिन इन सब चीज़ों में कॉमन एक चीज़ निकल कर आती है कि पत्नी कितना भी अपने पति के ऊपर केस कर ले, चाहे वो सेक्शन 498 ए कर ले, मेंटेनेंस डीबी कर ले, बाद में कहती यही है कि सर मुझे तो रहना है इसके साथ ही है। ऐसी परिस्थिति आती क्यों है? मतलब कि आप जिस पति के साथ रहना चाहती हैं उसके बावजूद भी आप अपने पति को जेल भिजवाने का काम करती हैं, सेक्शन 498 ए का केस कर देती हैं, मेंटेनेंस का केस कर देती हैं, डीबी का केस कर देती हैं, और भी मतलब जो संगीन अपराध है 376, 354 ऐसे भी अपराध लगा देते हैं कहीं ना कहीं गुस्से में, क्रोध में आने में। और यही गुस्सा जो है वो आपका घर बर्बाद कर देता है, चाहे वो पति का हो या पत्नी का हो। पति घर में दिखा देता है गुस्सा, पत्नी पर पत्नी पर हाथ उठा देता है, वो मारपीट करना शुरू कर देता है, पत्नी की जबान चल जाती है ज़्यादा ज़्यादा वो बोल जाती है गुस्से में कुछ, और इसी वजह से पति के हाथ उठ जाते हैं, तो फिर दोनों में झगड़ा बढ़ जाता है। अब ये इस झगड़े के पीछे कारण कहीं ना कहीं घर में कलेश होना या फिर घर में आ, किसी प्रकार के माहौल उसके अनुसार, पत्नी के अनुसार ना ढलना, ये सब चीज़ें सामने आती हैं। आज जैसे अब एक, एक कॉमन एग्जाम्पल है, पति पत्नी दोनों जिस समय शादी होती है, मतलब पति पत्नी के बंधन में बनते हैं, उससे पहले जो है वो हो सकता है कि अनजान हो। मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो किसी प्रकार रिलेशन में है शादी से पहले, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ अरेंज मैरिज यानी कि अरेंज मैरिज जो होती है उसमें अनजान होते हैं शादी से पहले तक। शादी के बाद एक दूसरे के साथ रहने के बाद वो एक समय आने पर ऐसे कट्टर दुश्मन बन जाते हैं एक दूसरे के कि अब या तो इसको जेल भिजवाना है, इसको चक्की पिसवानी है, इसको ये करवाना है, वो करवाना है, ऐसी कई कई प्रकार की जो चीज़ें हैं, भावनाएँ मन में पत्नी की आती रहती हैं।
ऐसा क्या होता है? देखिए, सही चीज़ तो मायने में यह है कि पत्नी अगर लड़की जो है मतलब शादी मायके से शादी करके अब पति घर जाती है तो उस माहौल में ढलने में थोड़ा सा समय लगता है। कभी कभी ऐसा होता है कि ससुराल जो है वो आपके अकॉर्डिंग नहीं मिलती है। मतलब जैसे पत्नी चाहती है, जैसे लड़की ये सोचती है कि मेरा पति मेरा कहना मानेगा, मेरे सास ससुर मेरे कहना मानेंगे, या फिर मैं उनकी मतलब जो ऐसे भी मन में ये ऐसी चीज़ आती हैं कि मेरे अकॉर्डिंग सब चलेंगे लोग, ऐसे जब मन में भावनाएँ आती हैं तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो है वो घर तोड़ने का इंडिकेशन दे रही हैं, यानी कि परिवार को टूटने का। क्योंकि आप उस परिवार में जा रहे हैं तो आपको अपने आप को, खुद को उस परिवार के अनुकूल बनाना है, यानी कि उसके अकॉर्डिंग अपने आप को ढालना है। अगर घर परिवार में अगर सास ससुर हैं, मैं एक मूल मंत्र यहाँ पर बता देता हूँ आपके लिए, सास ससुर आपके हैं, यानी कि लड़के के मतलब आपके पति के माँ बाप वगैरह हैं, उनसे आप बहुत अच्छे से अपनी ट्यूनिंग बना कर रखें। अगर आप ऐसा करती हैं, पति से एक बार झगड़ा हो जाएगा कोई बात नहीं, क्योंकि उनके पीछे उनके माँ बाप हैं। अगर आप उनके पेरेंट्स को अच्छे से उनको साथ ट्रीट करोगे, उनसे अच्छे से व्यवहार करोगे, उनकी सेवा करोगे, क्योंकि वो एक ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं कि आप गुलाम बन जाओ उनके, लेकिन फिर भी एक सभ्यता, एक मैनर्स होते हैं कि जिस माँ बाप ने उन उस बेटे उस बेटे को बनाया है तो कहीं ना कहीं वो चाहते हैं कि अब बुढ़ापे में हमारी ऐसी बहू आए जो हमें हमारे हमारी मतलब सेवा कर सके। सेवा का मतलब वो नहीं कह रहा हूँ मैं कि आप गुलाम ही बन जाओ उसके। सेवा का मतलब कि उनका कहना मान लो, उनके घर में जो घर घरेलू काम है उनके कर दो, थोड़ा बहुत बातचीत उनसे कर लो, बस ये सब चीज़ें हैं। आप एक बार को पति से नहीं करोगे, पति से गुस्सा हो जाए, लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, कोई मैटर नहीं करता, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपने उसके परिवार को संभाल लिया, यानी कि माँ बाप या या अपनी नंद या फिर जेठानी, जेठानी तो छोड़िए वो, वो अलग चीज़ है, जेठानी है या, या नंद है, या फिर घर परिवार में और भी लोग हैं, मामा चाचा ताऊ वगैरह, उन सब लोगों से अगर आपकी अच्छी है ट्यूनिंग है और पति से बिगड़ी हुई है, कोई दिक्कत नहीं है, आज न तो कल वो इंसान जो है वो सब लोग जो उसके उसे मतलब टोक टोक करना कि भाई लड़की सही है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तो सब लोग उसको गलत कह कह के उसको ठीक रास्ते पर ला देंगे। लेकिन जहाँ आपने पति से ही बनाने की कोशिश करी और बाकी सब लोगों को ठुकराने की कोशिश करी, तो फिर आपकी बात नहीं बन पाएगी। क्योंकि जो लड़का है, जो पति है, वो अपने घर परिवार से जुड़ा हुआ है। अब देखिए, अब यही बात जैसे पत्नी पति के साथ में आती है तो वो पत्नी पत, पत्नी के साथ भी आती है कि वो भी अपने घर परिवार से जुड़ी हुई है। अब मैं आपको बताता हूँ इसके लिए कि एक जो लड़का होता है वो उसकी उसके कंधों पर उसके माँ बाप भाई बहन, मतलब जो भी छोटे हैं तो उनका भी जिम्मेदारी है, बड़े हैं तो जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन उनका उनकी बात मानने, उनकी कहीं ना कहीं मदद करना, ये भी उनके उसके मतलब ज़िम्मेदारी की तरह ही होता है। तो ये लड़के के ऊपर है। अब लड़की जो है, पत्नी जो है, वो अपना घर छोड़कर मायके से ससुराल आई है मतलब अपने परिवार में आई है। तो आपकी ज़िम्मेदारी आपने माँ बाप की बात मानने के लिए आप सोचें कि भाई मैं अपने घर की छोटी छोटी बातें जो माँ बाप से बताऊँ, शेयर करूँ कि भाई ये ऐसे ऐसे कर रहे हैं, वैसे कर रहे हैं, तो इन सब चीज़ों से झगड़ा बढ़ता है। इन सब चीज़ों से जो है आ, वो आप, आप अपनी घर की जो चीज़ें हैं वो मायके में बता रही हैं तो माँ बाप भी उसको एडवाइस करेंगे कुछ ना कुछ। तो हो सकता है कि वो एडवाइस आपको लग रही हो सही हो, लेकिन उस घर परिवार से, उस ससुराल से जिसमें आप गई हैं, उसके अकॉर्डिंग वो गलत हो। तो आपको वो छोटी छोटी चीज़ें अपनी घर परिवार, क्योंकि ये फ़ोन जो है ना, फ़ोन की वजह से भी दिक्कत है। छोटी छोटी बातों पर फ़ोन आ जाता है। अगर पति से झगड़ा हो गया, हाँ मम्मी आ, मुझे ऐसा बोला, मुझे ऐसा बोल दिया, तो छोटी छोटी बातें जो है वो आपके मुँह से निकलकर अपनी माँ के कानों में गई, कान माँ के माँ से पिता पिता को उन्होंने अपने पति को बताया, मतलब पिता को बताया, फिर भाई से, और ये ये सब चीज़ें जो है वो एक अपने आप में षड्यंत्र बनाना शुरू हो गया। तो कहीं ना कहीं माँ बाप को ये लगता है कि हमारी बेटी दुखी है, लेकिन ये बेटी ये नहीं सोचती है कि मैं अगर अपनी मन की बात जो है वो अपने सास ससुर मतलब अपने मायके बताऊँगी तो वो लोग भी परेशान होंगे। जब वो परेशान होंगे तो फिर मुझे भी बार बार फ़ोन करेंगे, बार बार फ़ोन करेंगे तो फिर मैं भी डिस्टर्ब होंगी, मैं डिस्टर्ब होंगी तो फिर ये घर जो जिसमें आप आए हैं उसमें भी लोग डिस्टर्बेंस डिस्टर्ब होगा, चाहे वो फिर मूड पति का हो, पति खराब होगा, फिर उसमें चीज़ें बढ़ेंगी, बढ़ने के साथ में जब पति पत्नी में झगड़ा होगा तो फिर वो बातें माँ बाप को पता लगेगी, फिर वो वहाँ से मतलब ये जो चीज़ें हैं पूरा फिर हर तरीके से वो षड्यंत्र बनना शुरू हो जाता है, मतलब कि हर तरीके से गुस्सा, क्रोध, ऐसी चीज़ें सामने आने लगती हैं। और अब ये जब ये चीज़ें बढ़ने लगती हैं तो फिर एक समय ऐसा आता है कि इसमें विस्फोट होना भी ज़रूरी है, और जब विस्फोट हो जाएगा तो फिर वो पत्नी जो है वो अपने मायके चली जाएगी लड़ाई झगड़ा करके, और फिर उसके बाद पति गुस्से में उसको बुलाने नहीं जाएगा, जब बुलाने नहीं जाएगा तो पत्नी जो है वो वेट नहीं करती है, वो थोड़ा सा एक दो महीने इंतजार किया, बस उसके बाद लगाओ मुकदमा इस पर, लगाओ सेक्शन 498 लगाओ मेंटेनेंस का केस, लगाओ इस पर डीवी का केस, बुलाने नहीं आ रहा है, लेने नहीं आ रहा है। लेकिन आप यहाँ नहीं सोचते हैं कि शायद हो सकता है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं मैनेजमेंट की कमी रही हो, मतलब पत्नी जो है वो घर परिवार उसको संभाल नहीं पाई हो, तो ऐसा भी होता है कहीं ना कहीं। अब रेयर केस है ऐसा जैसे कि जिसमें कि पति जो है वो दारू पी के पत्नी को पीट रहा है, उसकी बात भी नहीं मान रहा है, उसको किसी प्रकार सही से रख रख भी नहीं रहा है, होता था। लेकिन अब जो है वो हर लोग जो है वो समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं। हालाँकि अभी भी ऐसे हैं कुछ लोग जिनकी वजह से पत्नियाँ पीड़ित हैं, लेकिन ज़्यादातर दे, जो दे, केस देखा गया है बहुत अच्छे अच्छे पढ़े पढ़े लिखे कोर्ट में आ रहे हैं, कुछ चूड़ा पहन के महिलाएँ जो मतलब शादी के बाद पहनती हैं और उसके बाद जो है ये पहन के कोर्ट में आती हैं कि भाई हमारा हमारी अभी पिछले महीने शादी हुई, अब डिस्प्यूट हो गया। तो ये जो चीज़ें हैं इतनी जल्दी से डिस्प्यूट होना ये भी एक सही बात नहीं है, इससे घर परिवार बिगड़ते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कमी आ जाती है। देखिए मैं ये कहता हूँ कि पति अगर ख़राब हो, बिल्कुल बेवड़ा ही हो, बिल्कुल ही, और पत्नी सही है तो वो अपना घर बना देगी, संभाल देगी उस घर को। लेकिन जहाँ पत्नी खराब निकला है और पत्नी उस ससुराल को नहीं चाहेगी तो फिर डेफिनेटली वो कहता हूँ वो घर बंजर हो जाएगा, एक दिन खंडर बन जाएगा उसको। तो ये जो चीज़ें हैं, ये पत्नी को समझनी है। अगर पत्नी समझदार होगी तो पति आज ना तो कल सुधर जाएगा, संभल जाएगा। लेकिन जहाँ पत्नी बिगड़ जाती है या पत्नी मक्कार हो जाती है या वो कहना नहीं मानती है फिर गलत तरीके से अपने पति या पति के पक्ष को झुकाना चाहती है, उनके साथ में उनके ऊपर केस करना चाहती है तो फिर ये जो चीज़ें हैं वो वो एक कहते हैं ना, एक बिगाड़ बिगाड़ की तरफ़ ले जाते हैं और आने आने वाले समय में जो है वो दोनों का जीवन जो समाप्त हो जाता है, ख़राब हो जाता है। ऐसे बहुत सारे पति हैं जो बीस बीस साल से अपने पत्नी के लिए केस लड़ रहे हैं, पत्नी भी घर से लड़ रही है, दोनों में कोई किसी प्रकार का आ, मन में कोई है ही नहीं कि भाई हमें इन चीज़ों को जो बिगड़ गई है उनको संभालना चाहिए। तो ये समझ समझते नहीं इसके जल, चलते हुए बीस साल निकल जाते हैं और बाद में पछतावे के सिवा कुछ नहीं होता है कि अब जब बीस साल का डिस्टेंस गैप होगी हो ही गया है तो अब एक दूसरे के साथ रहकर भी क्या करेंगे। और यही चीज़ें जो है जब ज़्यादा चीज़ें बढ़ जाती हैं तो फिर एक दूसरे के ऊपर केसेस करने के समय आ जाता है कि भाई अब केस किया जाए। ऐसे कल ही की बात है, मेरे पास एक एक महिला का फ़ोन आया जिन्होंने दस साल से अपने घर पर रह रही थी और उनके बीच में बता रहे थे कि सर कोई ज़्यादा झगड़ा नहीं था, बस छोटी मोटी बात थी, उन पर मैं घर में आके चली आई और फिर वो आज तक बुलाने नहीं आए। तो अब जो है बुलाने नहीं आए तो उसका मतलब कहीं ना कहीं झगड़ा है। उसको झगड़ा करके तो कभी ससुराल से आना ही नहीं चाहिए। ससुराल में एक आपके कई बार झगड़ा हो गया तो झगड़ा जिस समय हो रहा है उस समय गुस्से में बैग उठाया चल दिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। थोड़ा सा रुको, समझो, अगर लग रहा है कि चीज़ें थोड़ा ठीक हो जाए, नॉर्मल हो जाए, पति से परमिशन ले लो कि भाई हमें जाना है कुछ दिनों के लिए, दस दिन पंद्रह दिन, तो फिर उसके बाद परमिशन लेने के बाद आप पति अपने मायके आए, मायके वहाँ पर रहें, माइंड आपका ठीक हो जाएगा, फिर वापस आप चले जाएँ। ये एक तरीका होता है। अगर गुस्से में आप उस समय पर कदम उठाकर और जो आप घर में चले जाएँगे तो फिर पति को भी उधर गुस्सा रहेगा, पत्नी को भी इधर गुस्सा रहेगा, तो दोनों गुस्सा है तो गुस्से में क्या है, दोनों अलग हैं। जब अलग हैं तो पत्नी को ये लगेगा कि भाई बुलाना नहीं आ रहा है मुझे, मुझे रखना नहीं चाहता, मुझे छोड़ना चाहता है, और फिर पति को ये लगेगा ये रहना चाहती है, ये मुकदमे मुकदमे कर रही है मेरे पे, तो मुकदमा शुरू हो जाते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको समझनी है। अगर ये चीज़ें आप समझ जाएँगे तो डेफिनेटली मैं कहता हूँ आपका घर परिवार कभी बिगड़ेगा नहीं। दोनों का समझदार होना जरूरी है। अगर दोनों में से एक ही समझदार है या फिर एक बेवकूफ़ है, बेवकूफ़ अगर पत्नी समझदार है, मैं ये कहना चाहता हूँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो पत्नी का है। गृहिणी कहते हैं ना, गृहिणी, तो गृहिणी किसे कहते हैं कि जो घर में रहती है, वो जो घर को संभालती है, वो जो घर को चलाती है, वो पति को गृहणा नहीं कहते हैं कभी, पति को गृहिणी नहीं कहते हैं। तो पति जो है वो वो उसका काम है सिर्फ घर में आना, रोटी खाना और कमा के लाना बस, बाकी घर को संभालना पत्नी का काम है, ये पत्नी संभालती है। तो ये आपको कुछ चीज़ें हैं जैसे अगर आपने ये चीज़ें फॉलो कर ली तो डेफिनेटली मैं कहता हूँ। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये है कि अगर आप पत्नी हैं और आप मायके जाती, ससुराल जाती हैं, तो सब पति से ज़्यादा ताल्लुकात अपने अच्छे परिवार वालों के साथ बनाएं उनके।
पति के साथ ही मैं कह रहा हूँ बिगाड़े नहीं, लेकिन ज़्यादातर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस जो है वो अपनी सास, ससुर, नंद वगैरह जो घर में है, उन सबसे तालमेल अच्छा होना है। और बिगड़ भी जाती है तो देखिए, मैं ये कहता हूँ कि जब लोगों लोगों की बिगड़ जाती है, बिगड़ने के बाद अब मायके आती है, मायके आने के बाद उन्हीं लोगों का नाम देती है जो घर परिवार में होते हैं। यानी कि उनकी उसकी उन लोगों के साथ में बनती नहीं है। जब बनती नहीं है तो गुस्से में उन लोगों के नाम दिए जाते हैं और जब उन लोगों के नाम दिए जाते हैं तो फिर वो भी अपने बेटे को, अपने भाई को मतलब जो पति है, भाई लगता होगा किसी का बेटा तो वो भी समझाते हैं कि भाई ये बहू सही नहीं है, ये गलत है, ये इसको घर में नहीं लाना दोबारा, इसने ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया, अब ये करेंगे, वो करेंगे तो ऐसा चीज़ें जो है वो फिर बहुत सारी चीज़ें जो है बिगड़ने शुरू होती हैं। तो आपको इन सब चीज़ों का मोस्टली इंपॉर्टेंट मतलब इन ध्यान रखना है कि घर परिवार में सभी लोगों से बना कर रखनी है। जिन लोगों की नहीं बनती, जिन लोगों में ज़्यादा गुस्सा होता है, एटीट्यूड होता है तो उन सब चीज़ों का जो है बाद में विखंडन ही होता है और घर परिवार टूट जाता है। तो I hope so कि आपको ये बातें समझ में आई हों। आज का जो टॉपिक था वो घर परिवार को संभालने के लिए था, किसी को बिगाड़ने के लिए नहीं है। अगर आप इस चीज़ से सहमत हैं अच्छा लगा वीडियो तुरंत सब्सक्राइब करिएगा, दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जो शेयर करेगा। और हमारी अगर Legal Advice आप लेना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबर हमारी Legal Advice ले सकते हैं, अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं इसी नंबर पर व्हाट्सअप करके, और मैं आपको फिर एडवाइस दूंगा। बस आज बाकी आज का वीडियो देखने आपसे बहुत धन्यवाद।